हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। एप्पल ने पुश कर दिया आपके सभी के आईफोन्स के लिए एक और स्टेबल अपडेट, ये है iOS 16.4.1। और ये क्योंकि iOS 16.4 के अपडेट के रिलीज के कुछ ही दिन में आ गया है, मतलब बेटा वर्जन आता है उसके बाद उसका स्टेबल वर्जन आता है, वैसा नहीं है। डायरेक्टली यहाँ पे एप्पल ने इसको पुश कर दिया है। इसका रीज़न यहाँ पे ये है कि ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अपडेट बहुत ही छोटा है लेकिन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे अपडेट की साइज़ की। तो अपडेट का साइज़ है ओनली 300 MB का मेरे iPhone 14 प्रो मैक्स के ऊपर। आपके पास कोई और iPhone होगा जैसे यहाँ पे कुछ रखे हुए हैं तो उसमें अपडेट का साइज़ कम या ज़्यादा हो सकता है। और एक और रीज़न होता है अपडेट का साइज़ बहुत ज़्यादा होने का, वो ये है कि आप iOS 16.4 से 16.4.1 पे अपडेट नहीं कर रहे हो, उसके पुराने वर्जन पे किसी और वर्जन पे 16.3 से कर रहे होंगे तो पाँच जी बी का, दो जी बी का, तीन जी बी का भी अपडेट आपको देखने मिल सकता है। अपडेट के साइज से आपको कुछ लेना देना नहीं है, जस्ट आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ। बस अपडेट यहाँ पे आया है तो आपको करना है नहीं करना है वो आपको डिसाइड करना होता है। अपडेट का साइज जो भी हो, वाईफाई अगर आपके पास है तो अपडेट आप कर ही सकते हो। वैसे आजकल मोबाइल डेटा पे भी अपडेट्स हो जाते हैं। अब यहाँ पे अपडेट करने से पहले 16.4 वर्जन में अपने iPhone 14 प्रो मैक्स पे चला रहा था और यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था seven sixty eight point eight three G B का। अपडेट के पहले का जो यहाँ पे बिल्ड नंबर था वो था twenty E two forty seven और अपडेट से पहले का मोडेम फर्मवेयर नंबर था one dot six seven dot zero four. और अपडेट के बाद यहाँ पे आ गया 16.4.1 और यहाँ पे आठ जी बी से जो है अवेलेबल फ्री स्पेस घट गया है। लेकिन अपडेट मैंने कुछ टाइम पहले ही किया था, मतलब एक आध घंटा हुआ होगा, तो ये भी हम चेक कर लेंगे कि अपडेट के बाद जो है ये वापस नॉर्मल हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि ये चीज हम अब हर अपडेट के अंदर देख रहे हैं कि अपडेट का साइज जो है ये आठ जी बी, दस जी बी, सोलह जी बी से भी घट रहा है। लेकिन जब मैंने रिव्यू किया इन अपडेट्स का तो मुझे समझ में आया कि टेंशन लेने वाली बात इसके अंदर नहीं होती। और अपडेट के बाद आपको यहाँ पे एक नया बिल्ड नंबर जो है वो देखने मिलेगा ट्वेंटी ई टू फिफ्टी टू। और यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर के अंदर आपको कोई भी फर्क देखने नहीं मिलेगा। अगर आप 16.4 से अपडेट कर रहे हो तो उसके पहले वाले से कर रहे हो तो मोडेम फर्मवेयर नया भी आ सकता है। मोडेम फर्मवेयर के अंदर ये जो नंबर यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, कंडीशन यहाँ पे ये है कि फोन आपका 14 प्रो मैक्स और यहाँ पे जो नेटवर्क है वो यहाँ पे एयरटेल का है, मेरा जियो का नेटवर्क होगा तो ये अलग हो सकता है और फोन अलग होगा तो भी आपका जो ये मोडेम फर्मवेयर नंबर है ये अलग हो सकता है। बस इन्फॉर्म ये कर रहा हूँ आपको कि नया मोडेम फर्मवेयर आया या नहीं आया, आया तो सबको मिलेगा, नहीं आया तो किसी को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज है इस अपडेट के अंदर कि आप इसको अपडेट करेंगे कैसे, क्योंकि क्या हुआ आप लोगों में से बहुत लोगों ने जब iOS 16 का बेटा वर्जन डाउनलोड इंस्टॉल किया था तो आप में से काफी लोग जो हमारे चैनल को फॉलो करते हैं उन्होंने वो इंस्टॉल भी किया था और उनकी जो एप्पल आईडी होती है वो बेटा प्रोफाइल से जो है लिंक हो जाती है, जो बेटा वर्जन का एप्पल का जो वेबसाइट है beta dot Apple dot com उससे लिंक हो जाती है, जिसकी वजह से उनके बेटा प्रोग्राम में आप एनरोल हो जाते हो। और यहाँ पे जब आप सेटिंग में जाते हो सॉफ्टवेयर अपडेट में, हो सकता है आपको अपडेट देखने ही ना मिले, अपडेटेड दिखा रहा है ऑलरेडी। तो ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपने iOS 16 का डेवलपर बेटा या पब्लिक बेटा को टर्न ऑन करके रखा है, तो इसको आप ऑफ करेंगे तभी जाके आपको ये अपडेट देखने मिलेगा। तो make sure that this is off. और यहाँ पे ऑटोमेटिक अपडेट ऑन ऑफ जो आपको रखना रख सकते हैं, बट बेटा अपडेट्स को आपको ऑफ रखना है, तभी जाके आपको ये वाला अपडेट देखने मिलेगा। और बेटा प्रोफाइल का कॉन्सेप्ट जो है यहाँ पे खत्म हो चुका है, कोई भी बेटा प्रोफाइल मेरे इस वाले फोन में नहीं, लेकिन क्योंकि मेरी एप्पल आईडी जो है एप्पल के बेटा प्रोग्राम के साथ लिंक्ड है तो यहाँ पे ये ऑप्शन मुझे नजर आ रहा है। अब यहाँ पे इस वाले अपडेट में जो है कुछ फिक्सेस एप्पल ने किया है, What's New जो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, उसमें कुछ फिक्सेस है जो कि इंपॉर्टेंट फिक्सेस है, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी मेरा काम है आपको बताना, यहाँ पे जो हैंड इमोजी है तो यहाँ पे इसके अंदर हम चले जाते हैं और यहाँ पे ये पुशिंग हैंड वाला इमोजी है, तो इससे रिलेटेड जो है यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे थे। जैसे इस पे आप टैप करके रखते हो यहाँ पे अलग अलग कलर वाले हाथ जो है ये नहीं आ रहे थे, तो अब ये प्रॉब्लम जो है यहाँ पे एप्पल ने सॉल्व कर दी। इसी के साथ सीरी से रिलेटेड प्रॉब्लम ये था कि सीरी जो है प्रॉपर्ली रिस्पॉन्ड नहीं करती थी जब आप हे बोल के फिर सीरी बोलते थे, तो यहाँ पे अब इस वाले अपडेट के अंदर ये इशू एप्पल ने सॉल्व किया। और गाइस वेदर एप्लीकेशन से रिलेटेड बग्स आप में से बहुत लोग को आया था क्योंकि वेदर एप्लीकेशन क्रैश हो रहा था, सही से काम नहीं कर रहा था, वहाँ पे वेदर दिखा नहीं रहा था, वेदर विजिट से आप जब जाते वेदर ऐप के अंदर तो यहाँ पे वेदर नहीं दिखा था, तो ये प्रॉब्लम भी इस वाले अपडेट में एप्पल ने फिक्स कर दिया है। इसी के साथ मैकओएस वेंचुरा 13.3.1 भी जो है एप्पल ने रिलीज किया है। इसके साथ iPadOS 16.4.1 भी रिलीज किया, लेकिन मैकओएस वेंचुरा के अंदर एक फिक्स आपकी एप्पल वॉच के लिए आया है। एप्पल वॉच से तो आप जानते ही है कि मैक को आप अनलॉक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वो चीज सही से काम नहीं करती, लेकिन इस वाले मैकओएस के अपडेट में वो फिक्स कर दिया एप्पल ने। तो What's New के अंदर एक्चुअल में न्यू कुछ नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट फिक्सेस है। लेकिन यहाँ पे उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है वो बताता हूँ, क्योंकि जिसकी वजह से शायद आपको ये अपडेट करना कंसिडर करना चाहिए। अब यहाँ पे एप्पल सिक्योरिटी अपडेट्स की साइट पे हम आ गए और यहाँ पे हम चेक करते हैं कि इस वाले अपडेट में क्या कुछ एप्पल ने फिक्स किया है। तो ये है सफारी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन 16.4.1 की। यहाँ पे सफारी से रिलेटेड कुछ खास जो है यहाँ पे फिक्सेस एप्पल ने किया है, जहां पे आप देख सकते हैं कि ये जो है इसमें क्या इंपैक्ट होता था, processing maliciously crafted web content may lead to arbitrary code execution, और यहाँ पे Apple is aware of a report that this issue may have been actively exploited, तो इसको एप्पल ने यहाँ पे फिक्स किया है। तो सीधी सिंपल सी बात है कि सफारी को आप सेफ रखना चाहते हो तो ये अपडेट आपको करना चाहिए। और यहाँ पे इस वाले अपडेट के ओवरऑल सिक्योरिटी अपडेट्स में भी आप जाके देखेंगे तो काफी इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे अपडेट्स है। जैसे यहाँ पे कोई ऐप जो है सेम चीज आर्बिट्री कोड जो है वो एग्जीक्यूट कर सकता है, तो उसको यहाँ पे एप्पल ने सॉल्व किया है। अगेन यहाँ पे वेब किट से रिलेटेड भी एप्पल ने फिक्स किया है। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती है जो आपके फोन्स के लिए एप्पल पुश करता है। बस ऐसे ही बैठे बैठे जो है अपडेट्स पुश नहीं किए जाते, क्योंकि इसके लिए काफी रिसोर्सेज लगते हैं और इतने दुनिया में मिलियंस ऑफ iPhone यूजर्स है, सबके iPhone पे एक साथ, क्योंकि ये सिर्फ एक iPhone के लिए नहीं आता, सभी आईफोन के लिए आता है। तो ये इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए एप्पल पुश करता है। बस इसका परफॉर्मेंस कैसा है ये मैं चेक करता हूँ, आपको बता दूं, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं अपडेट करना है नहीं करना है। अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं गाइस इस वाले अपडेट में storage bug है या नहीं। तो सेवन सिक्सटी जीबी जो है वो हो चुका है हमारा अपडेट करने के बाद, लेकिन अब हम यहाँ पे देखेंगे तो सेवन सिक्सटी ही दिखा रहा है। तो ये चीज यहाँ पे थोड़ी सी कंसर्निंग होती है हमेशा, लेकिन दो तीन दिन में ये वापस आ जाता है, तो वो मैं चेक करके आपको जरूर बता दूंगा। और सिमिलरली यहाँ पे iPhone storage में चले जाते हैं, देखते हैं जो अदर्स वाला storage है जिसको सिस्टम डेटा एप्पल ने अभी नाम रखा है, वो यहाँ पे क्या दिखाता है हमको। तो यहाँ पे वन टेराबाइट वाला iPhone है, एक मिनट का टाइम लगता है इसको लोड होने में, और लोडिंग में कोई इशू अभी मुझे फिलहाल नहीं आ रहा है। नीचे चल के देखते तो सिस्टम डेटा स्टिल लोडिंग, तो इसका वेट करते हैं हम लोग। तो कुछ टाइम में रुक गया गाइस, यहाँ पे अगेन सिस्टम डेटा जो है ये बफरिंग पे ही अटका हुआ है। तो आप मुझे बताना आपके फोन में है या नहीं। मेरे फोन में होता है, बाद में एक दो दिन के बाद जो है वो ठीक भी हो जाता है। जब इसका रिव्यू वीडियो में लेके आऊंगा तब आपको बताऊंगा। बाकी यहाँ पे हम चेकआउट कर सकते हैं कि यहाँ पे अदर्स वाला storage या सिस्टम डेटा जो है वो ना के बराबर ही है। और इसके अंदर भी मैं आपको ले जाके बता देता हूँ कि माइनस वन बाइट के आसपास जो है बता रहा था अभी कुछ देर पहले, और अभी भी उतना ही बता रहा है। तो ये चीज है, और ये जब हो भी जाएगा मतलब बफरिंग इसकी बंद दो सौ तीन एमबी के आसपास जो है सिस्टम डेटा बता रहा था जब मैंने iOS 16.4 का रिव्यू किया था। तो storage bug यहाँ पे नहीं है, बस ये है कि ये जो अदर्स वाला storage या सिस्टम डेटा है ये लोड होने में थोड़ा टाइम लगा रहा है मेरे पर्टिकुलर iPhone के ऊपर। अब यहाँ पे ओवरऑल जो जनरल परफॉर्मेंस है, अभी फिलहाल मैंने अपडेट किया है, हार्डली दो तीन घंटे हुए होंगे, तो अभी तो मुझे कोई इशू नहीं आ रहा है, लेकिन इशू आ भी सकता है, इसलिए मैं दो तीन दिन का टाइम आपसे मांगता हूँ रिव्यू के लिए। और यहाँ पे रही बात बेंचमार्क्स की, कि बेंचमार्क्स हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं गीक बेंच में जाके कि यहाँ पे कैसा परफॉर्मेंस है, पहले से कम है, पहले से ज्यादा है या सेम है। तो हिस्ट्री में लेके चलता हूँ मैं आपको। और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग सीपीयू स्कोर चेक कर लेते हैं। तो पिछला जो अपडेट आया था ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को आया था one eight eight six five three seven eight, ये सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर था। और आज आया है वन एट सेवन नाइन और फोर नाइन नाइन सेवन। तो मल्टी कोर का स्कोर जो है चार सौ पॉइंट से घट गया यहाँ पे, लेकिन सिंगल कोर का स्कोर सेम है। तो ये जो बेंचमार्क है, अगेन मैं रिव्यू के टाइम पे एक बार फिर से रन करूंगा। कभी कभी क्या होता है, अपडेट के बाद हम जब बेंचमार्क रन करते हैं तो उस टाइम पे फोन गर्म होने की वजह से थोड़ा स्कोर कम भी निकल के आता है। लेकिन यहाँ पे ये चीज एक कंसर्निंग लगी मुझे, क्योंकि काफी सिग्निफिकेंट डिफरेंस है मल्टी कोर स्कोर के अंदर। तो ये मैं आपको जरूर रिव्यू वाले वीडियो में बताऊंगा फिर से एक बार ये बेंचमार्क रन करके। जनरली मैं करता नहीं हूँ क्योंकि स्कोर सिमिलर ही होते हैं, लेकिन इस बार मैं करूंगा। और रही बात कंप्यूटेशन बेंचमार्क की, तो ये था 15,362, लेकिन अब है 15,183। तो इसमें कोई फर्क नहीं है इतना, ये थोड़ा हायर नंबर का ही स्कोर होता है, तो इसमें उतना परसेंटेज के हिसाब से अगर आप देखें तो उतना फर्क नहीं है जितना मल्टी कोर के स्कोर में आपको दिखा है सीपीयू वाले। तो यहाँ पे ये चीज कंसर्निंग है, लेकिन ओवरऑल अपडेट कैसा रहता है ये मैं रिव्यू के अंदर ही आपको बता सकता हूँ। तो प्लीज मेक श्योर कि आप वो रिव्यू वीडियो जरूर देखें। अब एक बार Battery के अंदर लेके चलता हूँ आपको, और यहाँ पे देख लेते हैं कि Battery हेल्थ ड्रॉप हुई या नहीं हुई। होपफुली नहीं हुई होगी। Battery हेल्थ चार्जिंग में जाते तो यहाँ पे देख सकते हैं आप मैक्सिमम जो कैपेसिटी है Battery की हमारी आज भी दैट इज 100%। तो ये बहुत अच्छी बात है। सितंबर में लॉन्च हुआ था, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, सात महीने हो चुके हैं अभी तक हमारी Battery हेल्थ जो है इट इज 100%। तो ये बहुत अच्छी बात है। और आप भी Battery हेल्थ की जो टिप्स है मेरे चैनल पे फॉलो जरूर करना, जिससे आपको पता चले कि किस तरीके से आप रख सकते हो इसको at the best performance level. अब यहाँ पे उस सवाल पे आ जाते हैं जो आपके दिल में है कि 16.4.1 पे अपडेट करूं या नहीं करूं। देखो इस वाले अपडेट के अंदर एक भी नया फीचर आपको देखने नहीं मिलने वाला, ये कोई नए फीचर्स वाला अपडेट नहीं है। 16.5 जब आएगा उसके अंदर थोड़े बहुत फीचर्स ऐड होंगे, लेकिन अब जो है iOS 17 आने वाला है, इसलिए बहुत ज्यादा फीचर्स आपको यहाँ पे देखने नहीं मिलने वाले। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बग फिक्सेस और security updates ही एप्पल पुश कर रहा है। अगर आपको अर्जेंटली ये बग फिक्सेस और security अपडेट्स चाहिए तो आप जरूर आके जाके जो है ये अपडेट डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन कुछ बातें कंसर्निंग होती है, जैसे storage का घटना, परफॉर्मेंस का घटना, ये चीजें जो है मुझे चेक करनी है, जिसके लिए मुझे दो से तीन दिन का टाइम चाहिए। उसके बाद ही मैं आपको फाइनली बता सकता हूँ। बाकी ये अपडेट कुछ देखने में तो रिस्की लग नहीं रहा, लेकिन मैं जरूर इसको चेक करके आपको बताना चाहूंगा। तो आप बताइए दोस्तों, आपने अपडेट किया नहीं किया, और अगर किया तो इसमें कोई इश्यूज आ रहा है तो नीचे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना, ताकि दूसरों की भी हेल्प हो सके और मुझे भी एक फीडबैक मिले आपसे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.